नमस्कार, इंडिया डिबेट में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आशुतोष। दोस्तों, कल बहुत गर्मा गर्म बहस हुई थी और सहारा का जो पक्ष रख रहे थे कन्हई शाह जी, वो डिबेट छोड़ के चले गए थे। मैं उनसे अनुरोध कर रहा हूं कि अब आज दोबारा डिबेट की शुरुआत हो चुकी है। आप अगर कहीं हैं तो ज्वाइन करिए, लिंक हमारे चैट बॉक्स में दिया जा रहा है, आप ज्वाइन करिए। क्योंकि शुभम ने जिस प्रकार से कल एक्सप्लेन किया था, और आज मैं फिर कोशिश कर रहा हूं कि शुभम आप एक बार दोबारा हमारे साथ जुड़ें, क्योंकि आपसे भी कई सवाल मुझे भी पूछने हैं और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल हैं। और <clears throat> क्योंकि अगर इस प्रकार से जैसे कि आपने बताया, उससे तो वाकई में कल जो कन्हई शाह ने कहा कि इसे तो लगता है कि किसी का कोई पैसा ही नहीं मिलेगा, सारी परेशानियों की जड़ जो है वो सहारा है। लेकिन आज मुझे लगता है कि दो तीन बातें बहुत सारे लोगों ने जो मुझे मैसेज भेजे हैं, उस मैसेज के आधार पे लोग कह रहे हैं कि हमारे इस बात को जरूर वहां रखिए और उनसे सवाल पूछिए, शुभम से भी सवाल पूछिए। तो जो सहारा के पक्ष में बोल रहे हैं उनकी अपनी दलील है, लेकिन कल जो शुभम ने पूरा डिटेल बताया उससे तो लग रहा है कि बहुत सारे इसमें पेच हैं। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूं, वो ये है कि संजय नायक जो मुस्कुराते हैं हमारे शो में, मैंने कोशिश की उनके मुस्कुराने का पता करने के लिए। वो मुस्कुराकर बोलते जरूर हैं, लेकिन हास्य विनोद वाले व्यक्ति हैं, लेकिन उनकी मुस्कुराहट में एक बात होती है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सहारा के पास कोई विकल्प नहीं है, सहारा को पैसा देना ही पड़ेगा। ये जो है मोटी बात है। आज दें, कल दें, 6 महीने बाद दें, साल भर बाद दें, लेकिन सहारा को पैसा देना पड़ेगा। कल हम लोगों ने चर्चा की थी कि जो सहारा के पास जो जमीनें हैं वो अलग अलग कंपनियों के नाम से हैं और इसमें सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन जो है वो भी चल रहा है। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट भी इन्वॉल्व हो चुका है। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ये पता लगाती है कि पैसे का लेन देन किस प्रकार से किया जा रहा था। सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन भी पता लगाती है कि कहीं पैसा लेकर के कोई फ्रॉड तो नहीं कर दिया गया है।
इस सब के बारे में अब सहारा को पुख्ता जानकारी पब्लिक डोमेन में डालनी पड़ेगी। लेकिन एक महत्वपूर्ण सवाल है, सवाल नंबर 1, एमसीए के परमिशन के तहत सहारा फाइनेंशियल ऑपरेशन कर रही थी। सवाल नंबर 2, सहारा जो कुछ भी पैसा बाजार से, मार्केट से उठा रही थी, उसकी जानकारी सरकार को थी। कैसे? जो सालाना ऑडिट रिपोर्ट होता है, उस ऑडिट रिपोर्ट के माध्यम से सरकार को इस बात की जानकारी दी जाती रही कि भाई 2007 में, 2008 में, 2009 में, 2010 में हमने कितने पैसे बाजार से उठाए हैं, और उसका इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को भी संज्ञान में दिया जाता रहा। यह भी जानकारी है। अब सवाल है कि अगर मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को, जिन्होंने कि लाइसेंस दिया था ओएफसीडी बॉन्ड लॉन्च करने का, डिबेंचर लॉन्च करने का, अगर उनको यह जानकारी थी तो एमसीए ने उस पर कोई आपत्ति क्यों नहीं की? अब जो कल शुभम ने बात बताई कि सेबी ने ऑलरेडी, सेबी ने जब यह कहा कि ये हमारे परव्यू में है, जो कुछ भी आप पैसा मार्केट से उठाते हैं उस पर हमारी नजर रहेगी, ना कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की रहेगी। अगर आप 50 की संख्या को पार करते हैं, 50 से अधिक लोगों से पैसा लेते हैं। शुभम ने कल यह बात बताई कि एमसीए में जो इन्होंने बात बताई थी कि हम इंटरनल पैसे की उगाही करेंगे, अपने एम्प्लॉय से या अपने एजेंट से, उससे करेंगे, हम मार्केट से पैसा नहीं लेंगे। तो कल भी मैंने शुभम से यह सवाल पूछा था कि इंडिविजुअल इसमें मैटर करेगा या इंस्टीट्यूशन यहां मैटर करेगा। इंस्टीट्यूशन और इंडिविजुअल का फर्क ये समझिए कि क्या सहारा के मान लीजिए कि 5 लाख फील्ड वर्कर हैं, 5 लाख एजेंट हैं, और 5 लाख लोगों ने 2-2 हजार करके रुपया दे दिया तो हजारों करोड़ रुपया हो गया। लेकिन वो गिना जाएगा सिर्फ एक, क्योंकि वो सहारा का इन्वेस्टमेंट है, वो सहारा के लोग हैं। क्या ये बात होगी या 5 लाख अलग अलग लोग हैं, ये बात होगी? क्या अगर सहारा इंटरनली अपने ही एजेंट, के पैसे को निवेश के रूप में लेती तो क्या यह लफड़ा नहीं होता? कल शुभम ने कहा कि सहारा ने बाजार से अपने अलावा भी लोगों से पैसे लेने शुरू कर दिए और यहीं पर यह परेशानी हो गई। अगर एमसीए को सहारा ने ये कागजात दिया कि साहब हम इंटरनल रिसोर्सेज को मैनेज कर रहे हैं और हम रियल एस्टेट में बड़े पैमाने पर जा रहे हैं, हम बाहर से पैसा नहीं लेंगे, तो क्या इस आधार पर एमसीए ने उनको अनुमति दी कि हां आप ओएफसीडी लॉन्च कर सकते हैं? और क्या यह बात सही है कि जो भी सहारा के पास 22,000 करोड़ रुपए, 17,000 करोड़ रुपए आए, उसमें से 90% पैसे सहारा के इंटरनल रिसोर्स से ही आए? इंटरनल रिसोर्स का तात्पर्य यह हुआ कि सहारा में कार्यरत कार्यकर्ता, एजेंट, जो भी कह लीजिए आप, उनके सौजन्य से पैसे आए। अब ये जो उनके सौजन्य से पैसे आए, ये उनके पैसे थे या वो जिन निवेशकों का पैसा लगा रहे थे अलग अलग स्कीम में, उसमें एक और स्कीम उन्होंने बेच दिया जो कि बाह्य मार्केट कहला गया, सहारा के बाहर जाकर के पैसे की उगाही के श्रेणी में आ गया। क्या ये हुआ? और इन सब की जानकारी, क्योंकि इंपॉर्टेंट बात यह है कि ऑडिट वो करवा रहे हैं कि मेरे पास कितने पैसे आ रहे हैं, इसकी जानकारी एमसीए को दे रहे हैं हर साल। और ये पूरा रिपोर्ट लेकर के कि देखिए मेरे पास 10 करोड़ निवेशक हैं, उनका हमारे पास 17,000 करोड़ या 22,000 करोड़ रुपए है। अब मैं आईपीओ लॉन्च करने जा रहा हूं और मुझे बाजार से और पैसे चाहिए, क्योंकि मैं 1,00,217 शहरों में हाउसिंग प्रोजेक्ट लेकर के आने वाला हूं। सहारा अगर पैसे लेकर के भागने का इंटेंशन होता तो क्या सहारा सेबी में जाती? ये बहुत यक्ष प्रश्न है, बहुत यक्ष प्रश्न है।